दोस्तों रेलवे एक्जाम के लिए हमने जो समान अध्यान का प्रेक्टेस प्रारंब किया था उसकाज 29 यानि 300 प्रेक्टेस सेट लेकर उपस्तित हुए है आपको बता दे हमारी इस प्रेक्टेस सेट में जो भी सवाल लेते हैं वो किवल रेलवे एक्जामी नहीं बलकि एसससी यूपिटर प्रेक्टेस सी और भी अन्य प्रतियोगी परिछाओं के लिए मात्पून होते हैं तो क्रेप्टेस पूरी वीडियो को ध्यान से सुनें प्रम करते हैं अपने पहले प्रेस्ट से पहला प्रेस्टन है क्रेसंद्यों राय के दरबार में अस्ट दिगज क कौन सा होगा दोस्तों इसका सही जवाब है विकल्प डी यानि आठ तेलगू कभी इनको अस्ट दिगज नाम चे जानते थे करस्द्यों राय के दरबार में रहते थे करस्द्यों राय साउथ में रहने वाले संगाम वंसिके प्रमुकरा जाते दूसरा सवाल है दचली भार होईसल के मत और विकल्प डी है चोलें पांड्यों के मत तो इसका सही जवाब कौन सा होगा दोस्तों इसका सही जवाब है विकल्प बी यानि चोलें राश्ट कूटों के मत दच्छिल भारत का प्रसित तक कोलम का युद्ध हुआ था तीसरा सवाल है किस सिखी गुरू ने विद्रोही राजकुमार खुसरों की सहायता धानेयमासिरवात दोनों से की थी विकल्प जया तो इसका सही जवाब कौन सा होगा दोस्तों इसका सही जवाब होगा विकल्प C यानि गुरु अर्जुन देयो जो सिख्खों के गुरु थे उन्होंने राजकुमार खुसरो उनको धन और आसिरवाद दोनों से सहायता की थी दोस्तों इसका सही जवाब है विकल्प A यानि अरुनाचल प्रदेश में उसके कुल भागोलिक चेत्र का जो हाइस्ट परसेंटेज है सबसे ज्यादा है वहाँ पर पांचवा है भारवाई पसू लामा कहां पाए जाते हैं विकल्प A तिब्बत विकल्प B आर्केटिक्ट विकल्प C आल्प्स और विकल्प D एन्डीज तो इसका सही जवाब कौन सा होगा दोस्तो इसका सही जवाब है विकल्प D यानि की एन्डीज परवत है साउथ अमेरिका में अमेरिका में जो एन्डीज परवत है वहाँ पर यह जो भारवाई भार ढोने वाले पसू लामा पाए जाते हैं यह उटो की एक प्रजाती है च्छाटा सावाल है नेमनेकित में से कौन सा एक छेत्र विश्यू का सरोत्तम कार्ड मत्शन छेत्र है आपको बता ना विश्यू का सरोत्तम कार्ड मत्शन छेत्र कौन सा है विकल्प E है उत्तरपूर अट्लांटिक विकल्प B है धचलपूर प्रसांत विकल्प C है पस्च का सरोत्तम काड मतसंद छेत्र आपको बता दे मचलियों की प्रजाती में एक डिसेस प्रिकार की मचलि होती है सातवा सवाल है लोग चभा का पहला चुनाओ लोग सभा का पहला चुनाओ कभ हुआ था विकलप़ एय। आपको पताना है लोग सभा का पहला चुनाव कब हुआ था तो दोस्तों इसका सही बिकल्प होगा विकल्प ए यानि उन्निस सो बावन में भारती स्वतंतता के बाद लोग सभा का पहला चुनाव था इसको जरूर याद रखे दोस्तों आठवा सवाल है राच्यसाबा का उपराष्टपती विकल्प सीय पर धानमंत्रियों विकल्प टिय किसी एक राज्य का राज्यपाल तो इसका सही जवाब कौन सा होगा दोस्तों इसका सही जवाब है विकल्प यानि की उपराष्टपती वाइस प्रेसिडेंट राज्यसाबा का अध्यच्छ होता है आपको को चुकि नाम मत्र के उपराश्ट पती होते हैं जब कि इनका मुख काम जो होता है वो होता है राजिस सभा का अध्याच्छ पत्पे काम समालना नवा सवाल है भारती समिधान को कप अपनाया गया था विकल्प A है 26 नॉंबर उन्नेश सो आश विकल्प B है 15 जस सटारेस् विकल्प D है 26 जनवरी उन्नेश सो पचास्थ हो विकल्प C है 26 जनवरी 1905 विकल्प D है 2 अक्टूबर 1922 थो ısका creamy जवाब होगा दोस्तों विकल्प A याई यानि 26 नॉंबर 1949 को भारती सम्मिधान को अंगी क्रत किया गया था या अपनाया गया था हाला कि यह पूर्टा 26 जैनुवरी 1950 से 1950 से लाग हुआ लेकिन 26 नॉंबर 1949 को अपना लिया गया था दस्वा सवाल है उधार पत्रक यानि कि क्रेदिट कार्ड को किस नाम से जाना जाता है कि अ छोनम में मुद्र मुद्र यानि प्लास्टीक बनोशाव सो क्रेदिट का जो सही जवाब हो है विकल्प A, यनि कि सुनम में मुद्रा, प्लास्टिक मनी की रोप में इसको जाना जाता है, ग्यारुबा सवाल है वैस्वी करण, यनि ग्योबलाईजेसन का अर्थ क्या है, विकल्प A है अर्थिप्यस्ता की वीवेन छेत्रों का एकी करण, बिकल्ब B है घरेलू अर्थिप्योस्ता का विस अर्थिप्योस्ता के साथ एकी करण बिकल्ब C है अर्थिप्योस्ता का एकी करण और बिकल्ब D है मुद्रा बजार का एकी करण तो आपको बताना है वैस्जी करण का क्या मीनिंग है दोस्तो इसका सही जवाब है पिकल बी यहनि की घरेलू अर्थिपरस्ता का विश अर्थिपरस्ता के साथ एक ही करण करना दोस्तो 1992 में आपको बता दें 1992 में LPG का दावर शुरू हुआ बारत में LPG का दावर शुरू हुआ LPG यहनि लिबराइजेशन पीफा प्रेविटाइजेशन इन जीफा ग्लोबलाइजेशन तो इसमें जो ग्लोबलाइजेशन है उसका मतलब है घरेली वर्थिपरस्ता का विश्चु के अर्थिपरस्ता के साथ एक ही करण करना बार्वा है वस्थ उद्द्योग तो आपको बताना है पुण्जी जो का सबसे अच्छा उधारन कौन सा है कि दोस्तों सका विक बी यह यानि इसपात W Whether व्द्द्योग सही बिकल्प है स्पात उद्द्योग भारत में प्रमक्ता फुंजिवर्धक उधरक लिए ती तेर бол admit सर्द न नियम लिखित में से कौन सर्तत्व नहीं होता है विकल्प A, iron, विकल्प B, tungsten, विकल्प C, chromium और विकल्प D, nikel इसका सही जवाब होगा तो स्टो तेरेवे का सही जवाब है विकल्प B, यानी tungsten, stainless steel में सामिल नहीं होता जबकि iron, chromium और nickel तीनों को मिला के stainless steel का निर्माड किया जाता है चौधवा सवाल है जो नाविकी reactors हैं उसमें मंदक की रूब में किसका प्रयोग किया जाता है विकल्प A भारी जल, विकल्प B पेट्रोलियम, विकल्प C आक्सीजन और विकल्प D लकडी तो आपको बताना है इसमें जो मंदक की रूब में प्रयोग किया जाता है नाविकी reactor में किसका यूजक किया जाता है दोस्तों का सही जवाब है विकल्प A या निकी भारी जल का अबईच नाविकी रेक्टर में मंदक समें की रूब में चारी धातू, विकल्ब C है, हेड्रोजन और विकल्ब D है, कार्वन. तो दोस्तों इसका सही जवाब कौन सा होगा? इसका सही जवाब है, विकल्ब A यानि संक्रांत धातू से उत्पेरक कन्वर्टर समन तयाब बनाए जाते हैं. दोस्तों अमीद है, आज की वीडियो आपको पसंदाई होगी, अगर ये वीडियो पसंदाई हो, तो क्रपया लाइक करें, सेयर करें, साथी हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, और बेल आइकान को बजाना ना भूले, ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आप तो हम उनके अनुसार सुधार करने के लिए ततपर हैं, आपके सफल वर्षी के लिए हमारे वर्षी सुपकामना है, धन्वाद